नमस्कार, मैं doctor Vipin Bansal, vastu consultant. आज मैं आपके साथ एक और नए विषय पर चर्चा करना चाहूँगा। आज का विषय है Plot का नॉर्थ वेस्ट का एरिया बढ़ा हुआ है तो उसके क्या प्रभाव आते हैं और उसके लिए क्या-क्या रेमेडीज़ आप अपने यहाँ पर कर सकते हैं। आपका अपना Plot है जिस Plot में आप अपना घर बनाने जा रहे हैं, या आपका घर बना हुआ है और उस घर का नॉर्थ वेस्ट का एरिया बढ़ा हुआ है, तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि वास्तुशास्त्र के अनुसार हम नॉर्थ वेस्ट के एरिए को, बढ़े हुए एरिए को कैसे सही कर सकते हैं। घर बना हुआ है तो उसी के अंदर रेमेडी करनी पड़ेगी और Plot है तो Plot के चारों कोने आप 90 डिग्री कर सकते हैं। कुछ जगह ऐसी भी समस्याएं आ जाती है कि हम Plot के उस एरिए को छोड़ नहीं सकते क्योंकि साथ में लगता हुआ घर बना हुआ है और उसी के साथ हम अपना घर बनाने जा रहे हैं, तो स्टेज कई बार ऐसी आ जाती है कि हम उस एरिया को नहीं छोड़ पाते। तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए? आपका Plot, ये देखिए, ये एक Plot है, नॉर्थ फेसिंग है। नॉर्थ वेस्ट एक नहीं कई प्रकार से बढ़ता है। एक तो नॉर्थ वेस्ट का बढ़ना यह होता है, साउथ वेस्ट से वेस्ट की दीवार तिरछी होकर नॉर्थ वेस्ट एरिया को बढ़ाती है। ऐसे में साउथ वेस्ट का एरिया कम हो जाता है और नॉर्थ वेस्ट का एरिया बढ़ जाता है। ऐसे में जैसे नॉर्थ वेस्ट का एरिया बढ़ा तो साउथ वेस्ट का एरिया कम हो गया, उसमें साउथ की भुजा छोटी हो जाती है और नॉर्थ की भुजा बड़ी हो जाती है। ऐसे ही वेस्ट की भुजा बड़ी हो जाती है, ईस्ट की भुजा छोटी हो जाती है। एक तरीका तो ये होता है कि नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर का बढ़ना, नॉर्थ कॉर्नर से इस प्रकार से north east area, north east zone कम होकर नॉर्थ वेस्ट एरिया को बढ़ाती है। इसमें वेस्ट की भुजा बड़ी हो जाती है ईस्ट की भुजा से और नॉर्थ की भुजा बड़ी हो जाती है साउथ की भुजा से। इस प्रकार भी नॉर्थ वेस्ट का एरिया बढ़ जाता है, नॉर्थ वेस्ट जोन बढ़ जाती है। और ऐसे ही जब दोनों दीवारें तिरछी हो जाती है, यानी वेस्ट की भी और नॉर्थ की भी। ऐसे में आपका नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर वेस्ट की दीवार से भी और नॉर्थ की दीवार से भी बढ़ जाता है। नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर किसी भी रूप में बढ़ता है तो वहाँ पर कोर्ट केस, झगड़े, दुश्मनी होने के कारण बनते हैं, लीगल इश्यू होने के कारण बनते हैं। हर तरफ से जो सहायता मिलनी चाहिए वो सहायता नहीं मिलती। हर व्यक्ति आपसे, उस परिवार से दूर होता चला जाता है जो व्यक्ति ऐसे घर में रहता है। ऐसे में मैं आपको कहना चाहूँगा, जो आपकी अपनी वेस्ट जोन है, यानी पश्चिम की तरफ से यदि दीवार बढ़ी हुई है, पश्चिम की दीवार तिरछी हो रही है, तो आप इस जगह को अपने पड़ोसी को दे दें। अपने इस कॉर्नर को 90 डिग्री करें, साउथ ईस्ट कॉर्नर को भी 90 डिग्री रखें। ऐसे ही नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर भी आपका 90 डिग्री होना चाहिए और नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर भी आपका 90 डिग्री होना चाहिए। आपके यहाँ फ्रंट के भाग में नॉर्थ वेस्ट बढ़ा हुआ है, यानी नॉर्थ की दीवार से नॉर्थ वेस्ट बढ़ा हुआ है, तो इस एरिया को आप अपने बाहर के ओपन एरिया में छोड़ दें, सड़क वाले हिस्से में छोड़ दें। ये जगह आपकी अपनी पार्किंग के लिए यूज़ में आ सकती है। जैसे दिन में कोई भी व्यक्ति आता है या शाम के समय आता है और अपनी गाड़ी बाहर पार्क करते हैं, तो जितना एरिया आपका अपना ये होता है, यहाँ पर आपकी अपनी गाड़ी पार्किंग में लग जाएगी, यानी ओपन एरिया में खड़ी हो जाएगी। सिर्फ आपने ध्यान रखना है जो वेस्ट वाली भुजा है, इस भुजा की जगह को आप अपने पड़ोसी को दे दें। यदि बना हुआ है तो आप अपनी इस दीवार को बिल्कुल सीधा करके उस हिस्से को अलग कर दें। ये तो है Plot को सीधा करने के स्पेशल उपाय कि इस तरीके से आप इसको सीधा कर सकते हैं। कुछ स्टेज ऐसी भी आती है जहां पर हम इस बढ़े हुए एरिया को चाह कर भी अलग नहीं कर सकते। जो आपकी वेस्ट की दीवार नॉर्थ वेस्ट एरिया को बढ़ा रही है, उसमें आपने नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर को राउंड करना है। कैसे राउंड करना है? हल्की सी गोलाई, चांद की आकृति वाली गोलाई आपने करनी है। कौन से कॉर्नर को? नॉर्थ वेस्ट बढ़े हुए कॉर्नर को। ऐसा करने से आपको रिलीफ जरूर मिलेगा। इसी के साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, जब आप ऐसे Plot के अंदर अपनी बिल्डिंग बनाएं तो बिल्डिंग को सीधा 90 एंगल में करके बनाएंगे तो उसका आपको बेनिफिट जरूर मिलेगा और जो बढ़ा हुआ भाग है इसका आपको दोष नहीं लगेगा।
Plot का साइज छोटा है, लेफ्ट टू राइट आपकी कंप्लीट बिल्डिंग बन रही है, तो ऐसे में मैं आपको कहना चाहूँगा जैसे आपके रूम वेस्ट वॉल पर बनते हैं तो जितना बढ़ा हुआ एरिया है उस एरिया को आप अपनी अलमारी के अंदर कवर करें। यानी रूम आपका 90 एंगल में होना चाहिए, रेक्टेंगल या स्क्वायर होना चाहिए। ऐसे ही आपका कहीं भी ओपन एरिया आता है, रूम के अंदर कोई कॉर्नर नज़र आता है, कौन सा, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर, तो उसको भी आपने राउंड करना है। जैसे आपका ये कॉर्नर है, इसको आपने हल्का सा नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर राउंड करना है, अंदर वाली गोलाई करनी है। ऐसे ही यहाँ पर भी आपने अंदर वाली गोलाई करनी है। मान लीजिए यहाँ पर आपकी एक रूम की दीवार आ रही है, ये आपकी रूम की दीवार है, तो इस कॉर्नर को भी आपने अंदर से ऐसे गोलाई करनी है। दूसरी दीवार आती है आपकी यहाँ पर, तो इस दीवार को भी आपने ऐसे ही चांद की आकृति वाली गोलाई करनी है। मेरा अपना मानना है जब आप अपने यहाँ पर ऐसा कर लेते हैं तो आपके घर के अंदर झगड़े कम होंगे, कलह कम होंगी, मनमुटाव नहीं होंगे और आपका घर में रहने में मन भी लगेगा। कब? जब आप ये काम अपने यहाँ पर करेंगे। जब आप अपने यहाँ पर ये काम कर लेंगे तो मेरा अपना ये मानना है कि आपको आपके काम में सफलता भी ज़रूर मिलेगी। आपका घर बना हुआ है और आपके घर का नॉर्थ वेस्ट का एरिया बना हुआ है, जो उपाय मैंने आपको बताया ये उपाय आप अपने यहाँ पर करेंगे तो आपकी समस्याओं का समाधान ज़रूर हो जाएगा। फिर भी मैं आपको एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर 325 प्लस वीडियो अपलोड की हुई है। आप मेरी उन सभी वीडियो को देखकर भी अपनी समस्याओं का समाधान खुद कर सकते हैं। आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं तो आप मेरी वीडियो को ध्यान से देखें, सुनें, समझें और विचार करें। आपको लगता है कि बंसल जी द्वारा दी गई जानकारी सही है तो आप अपने यहाँ पर छोटे-छोटे बदलाव करके अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक भी करें और मेरी वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।